और मेरे बच्चों, क्या हाल चाल? टेंथ क्लास में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, जिसको कि हम कहेंगे linear equations with two variables. Variables का मतलब क्या होता है? चर राशियाँ। और कांस्टेंट क्या होती है? अचर राशियाँ। तो ये दो, यानी कहने का मतलब है कि जो लीनियर इक्वेशंस, जिसको हिंदी में हम क्या कहेंगे? रेखीय समीकरण विद टू वेरिएबल्स, यानी कि दो वेरिएबल होंगे इसमें। जैसे यहाँ पर देखो ध्यान से, एक वेरिएबल है एक्स, दूसरा वेरिएबल है वाई, बाकी सारे कांस्टेंट है, यानी कि अचर राशियाँ हैं, जो कि यहाँ पर पहले वाले इक्वेशन में ए वन है, बी वन है, सी वन है। तो इनकी वैल्यू हमें पता होती है। जैसे ए वन हो सकता है मान लो दो, तीन, चार, ऐसा कुछ भी हो सकता है। और एक्स और वाई इनको क्या कहेंगे इंग्लिश में? वेरिएबल्स कहेंगे। और हिंदी में क्या कहेंगे इनको? हिंदी में क्या कहेंगे? चर राशियाँ कहेंगे इनको, ठीक है। और इस पूरी इक्वेशन को क्या कहते हैं? लीनियर इक्वेशंस कहते हैं, यानी कि रेखीय समीकरण कहते हैं। तो हमें क्या होता है, आता है पेपर में कि इन लीनियर इक्वेशंस को सॉल्व करके एक्स और वाई यानी कि वेरिएबल्स की वैल्यू पता करनी होती है। तो भाई मान लो हमें कोई linear equation दिया हुआ है, यानी रेखीय समीकरण दिया हुआ है, जिसको कि हमें सॉल्व करना है, और मान लो उसका सॉल्यूशन कोई है ही नहीं, ऐसा भी हो सकता है। यानी जो लीनियर इक्वेशंस होती है, यानी कि रेखीय समीकरण होती है, आज के लेक्चर में यानी आज के क्लास में हम यही सीखेंगे कि कब linear equation को हम सॉल्व कर सकते हैं और कब linear equations को हम सॉल्व नहीं कर सकते, यानी कि एक्स और वाई की वैल्यू नहीं निकाल सकते, ठीक है। तो यहाँ पर देखो मैंने उदाहरण लिया है, एग्जाम्पल लिया है, दो लीनियर इक्वेशंस मान लिए। जैसे एक ले लिया मैंने a one x plus b one y plus c one equals to zero, और दूसरी linear equation ले ली मैंने a two x plus b two y plus c two. तो यहाँ पर a one, b one, c one और ऐसे ही ए टू, बी टू और सी टू ये कांस्टेंट है, और एक्स और वाई जो है ये वेरिएबल है, यानी इसका मान, इसकी वैल्यू बदल सकती है। समझ में आ गया? तो जब कोई भी linear equation हमें इस फॉर्म में दिया रहेगा और अगर इस linear equation यानी कि रेखीय समीकरण में जो x के साथ है, यानी पहली वाली इक्वेशन देखो x के साथ क्या है a1, दूसरी वाली में x के साथ क्या है a2, तो अगर और ऐसे y के साथ क्या है पहली वाली में b1 और दूसरी वाली इक्वेशन में है b2। अगर a1 by a two equal नहीं है b1 by b two के, अगर ऐसा है तो linear equation को हम सॉल्व कर सकते हैं, यानी इनका एक निश्चित सॉल्यूशन होगा, यानी x और y की एक फिक्स वैल्यू आएगी। समझ में आ गया? तो ऐसी कंडीशन को कि जब a one by a two not equal to यानी इक्वल ना हो b one by b two के, तो हम कहते हैं कि लीनियर इक्वेशंस कैसी हैं? कंसिस्टेंट है। हिंदी में कहेंगे इनको संगत है। समझ में आ गया? और इसी को हम सॉल्व कर सकते हैं, ऐसी इक्वेशन को हम सॉल्व कर सकते हैं।
समझ में आ गया? और ये जो ऐसे इक्वेशंस होंगे और इन linear equation से जो हम ग्राफ बनाएँगे तो ग्राफ कैसा आता है? एक सीधी लाइन आएगी, तभी तो इनको linear equation बोलते हैं, क्योंकि इनका जब ग्राफ बनाते हैं तो एक सीधी लाइन आती है। तो पहले इक्वेशन की एक सीधी लाइन आएगी, दूसरे इक्वेशन की भी एक सीधी लाइन आएगी। जब दोनों को सीधी लाइन हम बनाएँगे ग्राफ पे तो वो एक पॉइंट पे आके एक दूसरे को काट देंगे, और जिस भी पॉइंट पे ये एक दूसरे को काटेंगे वही पॉइंट इनका सॉल्यूशन है। समझ में आई बात? तो किसी भी linear equation की यानी कि रेखीय समीकरण को हम सॉल्व तभी कर सकते हैं, यानी वो कंसिस्टेंट तभी होते हैं, यानी कि वो संगत तभी होते हैं जब a one by A two equal नहीं होता b one by B two के। समझ में आ गया? और ऐसे लाइंस यानी ऐसे रे, ऐसे रेखीय समीकरण से जो लाइन बनते हैं वो इंटरसेक्टिंग होते हैं, यानी एक दूसरे को काट के जाते हैं। समझ में आ गया? अब देखो दूसरी क्वेश्चन, दूसरी कंडीशन क्या हो सकती है भाई? ऐसा भी हो सकता है कि a one by A two equal हो b one by B two के, फिर देखेंगे क्या ये c one by C two के भी इक्वल है। अगर तीनों इक्वल है, a one by A two बराबर है b one by B two के बराबर है c one by C two के, अगर ऐसा है तो ऐसी linear equation को के इनफाइनाइट सॉल्यूशन होते हैं। इनफाइनाइट का मतलब क्या होता है? अनंत सॉल्यूशन होते हैं। समझ में आ गया कि अगर a one by A two equal हो b one by B two के, इक्वल हो c one by C two के, तो इनके अनंत सॉल्यूशन होंगे। समझ में आ गया? और ऐसे linear equation को हम क्या कहते हैं? हैविंग इनफाइनाइट सॉल्यूशन, यानी कि अनंत सॉल्यूशन होंगे, और इसको हिंदी में कहते हैं निर्भर और सुसंगत समीकरण। समझ में आ गया? तो पहले वाला क्या बताया? कंसिस्टेंट कब होता है? जब a one by A two equal नहीं होता b one by B two के, और तीनों बराबर होते हैं, तो इक्वेशंस कैसी होती है? निर्भर और सुसंगत होती है, और इनकी इनफाइनाइट सॉल्यूशंस होते हैं, यानी बहुत सारे इसके सॉल्यूशंस होते हैं। समझ में आ गया? तीसरी कंडीशन कि भाई एक ही कंडीशन और इसमें बचती है कि मान लो a one by A two तो इक्वल है b one by B two के, लेकिन वो c one by C two के इक्वल नहीं है। अगर ऐसा नहीं है तो उन इक्वेशंस को हम कभी भी सॉल्व नहीं कर सकते, यानी कि वो कभी भी एक दूसरे को नहीं काटेंगे। समझ में आ गया? और ऐसी इक्वेशंस को हम क्या कहते हैं? ऐसी इक्वेशंस को हम कहते हैं इनकंसिस्टेंट कहते हैं। क्या बोलते हैं इसको? These equations का आर कॉल्ड इनकंसिस्टेंट। देखो ऐसे इनकंसिस्टेंट बोलते हैं, और हिंदी में क्या कहते हैं इसको? असंगत हैं, यानी इनको हम सॉल्व नहीं कर सकते। क्यों नहीं सॉल्व कर सकते? क्योंकि जब ऐसी कंडीशन आएगी तो ऐसी कंडीशंस में ये दोनों लाइन यानी कि रेखीय समीकरण से जो लाइन बनेगा वो एक दूसरे को कभी नहीं काटेंगे। तो क्या कहलाएँगे ये? इनकंसिस्टेंट कहलाएँगे। समझ में आ गया? अब देखो तीन चीजें हो गई। सबसे पहला कंसिस्टेंट, दूसरा इनफाइनाइट सॉल्यूशन। अब भाई किसी का मान लो इनफाइनाइट सॉल्यूशन है तो वो भी कैसे पता करोगे? वो अनंत सॉल्यूशन है, एक सॉल्यूशन थोड़ी है उसका। तीसरा क्या है? सॉल्यूशन ही नहीं है, असंगत है, इनकंसिस्टेंट है। तो सिर्फ जब हम सॉल्व करेंगे तो ऐसी इक्वेशंस को ही सॉल्व करेंगे, यानी एक्स और वाई की एक निश्चित वैल्यू निकालेंगे जिसको कि हम यूनिक सॉल्यूशन बोलते हैं, जब इस कंडीशन में आती है, ये कंडीशन की A one by A two equal नहीं होता B one by B two के, तभी हम लीनियर इक्वेशंस को सॉल्व कर सकते हैं और उसकी एक निश्चित वैल्यू आएगी, एक एक्स की वैल्यू आएगी, एक वाई की वैल्यू आएगी, और ऐसे रेखीय समीकरण से जो लाइन बनेगा, यानी कि जो रेखा बनेगी, वो एक दूसरे को एक पॉइंट पे काटेंगी और उस पॉइंट का जो कोऑर्डिनेट होगा वही उसका सॉल्यूशन होगा। कैसे सॉल्व करेंगे वो बाद में देखेंगे। तो आज के लेक्चर में, यानी आज की क्लास में तो हम ये समझ रहे हैं कि कब उसको हम सॉल्व कर पाते हैं, कब उसको हम सॉल्व नहीं कर पाते। तो तीन चीजें हो गई। अगर पहली वाली कंडीशन है तो सॉल्व कर लेंगे, बोलेंगे इनकंसिस्टेंट है यानी कि संगत है। दूसरी वाली कंडीशन है A one by A two equal to B one by B two equal to C one by C two, तो बोलेंगे इनफाइनाइट सॉल्यूशन है, कितना ही निकाल लो, है ना, हर एक पॉइंट इसका सॉल्यूशन है। और इसको हिंदी में बोलते हैं निर्भर और सुसंगत है। तीसरा क्या है, A one by A two के इक्वल हो B one by B two के, लेकिन नहीं है equal C one by C two के, तो हम बोलेंगे ऐसी इक्वेशंस को हम सॉल्व ही नहीं कर सकते, यानी ऐसे इक्वेशंस जो लाइन बनेंगी वो एक दूसरे को कभी नहीं काटेंगी। और पता है तुम्हें लाइन कब नहीं काटते एक दूसरे को? जब वो एक दूसरे के समांतर होती है, यानी कि पैरेलल होती है। यानी कहने का मतलब जो ऐसी वाली कंडीशन में अगर कोई इक्वेशंस हैं और ऐसी वाली कंडीशन है तो जो दोनों लाइंस होंगे वो एक दूसरे के समांतर होंगे, जैसे रेल की पटरियाँ आपस में काटती है क्या? नहीं काटती, क्योंकि एक दूसरे के समांतर होती है, पैरेलल होती है। ऐसे ये भी पैरेलल होंगी तो काटेंगे, काटेंगे ही नहीं, इसका मतलब इनकंसिस्टेंट है, इसको हम सॉल्व ही नहीं कर सकते। समझ में आ गई बात? अब उसके बाद देखो थोड़ा सा इसमें और मैंने बना दिया याद रखने के लिए, एक टेबल बना दिया। सबसे पहले लिखा सीरियल नंबर, फिर लिखा है देखो pair of lines equation, example लेके बताया मैंने, A one by A two की वैल्यू निकाली, फिर B one by B two की वैल्यू निकाली, फिर C one by C two की वैल्यू निकाली, फिर उनका रेशियो देखा कि कौन सी कंडीशन में आ रहा है, फिर देखा कंडीशन में आ रहा है तो उनकी जो लाइन बनेगी वो क्या होगा और क्या इसका कोई सॉल्यूशन होगा। तो जैसे मैंने एक क्वेश्चन लिखी, देखो x minus two y equals to zero और दूसरी है three x plus four y minus twenty equals to zero. तो पहली वाली इक्वेशन में देखोगे तो ए है वन, यानी ए वन है वन यहाँ और ए टू है थ्री, तो A one by A two हो गया वन बाई थ्री। ऐसे ही B one by B two है माइनस टू बाई फोर, तो और c one by c two है, यहाँ तो सी है ही नहीं, मतलब जीरो है, जो नहीं है सी तो उसका मतलब जीरो है, तो जीरो बाई माइनस ट्वेंटी, यानी a one by a two one by three, b one by b two minus two by four, c one by c two zero by minus twenty. तो यहाँ तो a one by a two equal नहीं है b one by b two के, तो आगे हमें देखने की जरूरत ही नहीं है। इसका मतलब ये इक्वेशन कंसिस्टेंट है, यानी इसको हम सॉल्व कर सकते हैं, यानी इनकी जो लाइन बनेंगी वो एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगी, काटेंगी, लिख दिया ना इंटरसेक्टिंग लाइंस, क्या लिखा है, इंटरसेक्टिंग लाइंस, और इनका एक निश्चित सॉल्यूशन होगा। समझ में आ गया, यानी कि ये संगत होंगे। समझ में आ गई बात। दूसरी कंडीशन देखो, एक एग्जांपल लिया, दूसरी इक्वेशन बना दी दो, two x plus three y minus nine equals to zero, four x plus six y minus eighteen equals to zero. तो पहले वाले में ए वन है टू, ए टू है फोर, तो आ गया टू बाई फोर। ऐसे ही b one by b two है three by six, c one by c two है माइनस नाइन बाई एटीन। ध्यान से देखो तो टू बाई फोर भी वन बाई टू होता है, थ्री बाई सिक्स भी वन बाई टू होता है, माइनस नाइन बाई एटीन भी वन बाई टू होता है। तो तीनों इक्वल हो गया भाई, और तीनों अगर इक्वल हो गया, अभी मैंने बताया था अगर ऐसा हो तो क्या होगा, कोइंसिडेंट लाइन होंगे, यानी दो लाइन एक दूसरे के ऊपर आएँगे। देखो डायग्राम से दिखाओ, ये देखो, ये देखो, यानी जो पहला पॉइंट था जिसमें a one by a two equal नहीं है b one by b two के, तो यूनिक सॉल्यूशन है। लाइंस कैसे होंगे, इंटरसेक्टिंग होंगे, यानी कि प्रतिच्छेद करेंगे, छेद एक दूसरे को काट के जाएँगे, और ये पॉइंट इनका सॉल्यूशन है। जब सॉल्व करेंगे तो पता लगेगा, यानी इसको सॉल्व कर लेंगे। दूसरी वाली क्या बताई कि अगर ऐसा है a one by a two equal to b one by b two c one by c two, ऐसा है यहाँ पर, तो कोइंसिडेंस लाइन होंगे और इनफाइनाइट सॉल्यूशंस होंगे इसके, बहुत सारे सॉल्यूशंस। अब ध्यान से देखो, दो लाइन के इनफाइनाइट सॉल्यूशन कब होंगे, जब दोनों लाइन एक दूसरे के ऊपर आ जाएँगे, यानी कि जब a one by a two equal होता है b one by b two equal होता है c one by c two के, तो उसमें दोनों लाइन एक दूसरे के ऊपर आता है। और उसमें हर एक पॉइंट देखो, ये पॉइंट दोनों के लिए है, ये पॉइंट भी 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 दोनों के लिए है, ये पॉइंट भी, यानी इसमें हर एक पॉइंट दोनों, जो एक लाइन, जो पॉइंट एक लाइन का है वो दूसरे पॉइंट का भी है, दूसरे लाइन का भी है। इसका मतलब ये सारे इसके सॉल्यूशन है। तो क्या बोलेंगे, इनफाइनाइट, यानी कि अनंत सॉल्यूशन है। समझ में आ गया। तीसरा चीज, तीसरा क्या देखो एग्जाम्पल लिया कि x plus, पहली इक्वेशन ली x plus two y minus four equals to zero, दूसरी इक्वेशन ली two x plus four y minus twelve equals to zero, a one by a two किया तो one by two, b one by b two किया तो two by four, c one by c two किया तो minus four by minus twelve. तो यहाँ पर हमने देखा कि a one by a two तो इक्वल है किसके, b one by b two के, क्योंकि वन बाई टू है, b one by b two two by four है, वो भी वन बाई टू होता है, तो दोनों इक्वल है। लेकिन ये इक्वल नहीं है c one by c two के, जो कि यहाँ पर four by twelve minus four by minus twelve है, जो कि होएगा माइन, वन बाई थ्री।
तो A one by A two तो इक्वल है B one by B two के, लेकिन वो C one by C two के इक्वल नहीं है। जब ऐसी चीज होती है, जब ऐसी लाइंस होती है, तो ये दोनों लाइंस पैरेलल होती है, यानी कि समांतर होती है, और समांतर लाइनें कभी एक दूसरे को नहीं काटा करती, जैसे रेल की पटरियां। तो इसके कोई भी सॉल्यूशन नहीं होंगे। जब इनका हम ग्राफ बनाएंगे, लाइन बनाएंगे, तो कुछ ऐसा बनेगा कि दो लाइन एक दूसरे के पैरेलल है, रेल की पटरियां हैं, एक दूसरे को कभी नहीं काटेंगी। समझ में आ गई? तो इस तरीके से हम इक्वेशन को देख करके हम ये पता कर सकते हैं कि कोई भी इक्वेशन, linear equation यानी कि रेखीय समीकरण अगर हमें दिया हुआ है तो क्या उसको हम सॉल्व कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो एक ही चीज याद रखनी है आपको भैया कि सॉल्व तभी कर सकते हो जब वो कंसिस्टेंट होगा, और कंसिस्टेंट में एक ही कंडीशन होती है कि A one by A two equal नहीं होना चाहिए B one by B two के। ऐसा है तो सॉल्व करो, ऐसा नहीं है तो सॉल्व मत करो, छोड़ दो, लिख दो इनफाइनाइट सॉल्यूशन है या सॉल्यूशन है ही नहीं, आगे आपको करने की जरूरत ही नहीं है। तो पेपर में अगर हमें क्वेश्चन आया, दो इक्वेशन दे दिए सॉल्व करने को, और हम झटाझट सॉल्व करने लगे, अबे सॉल्व करने से पहले देख तो लो उसका सॉल्यूशन है कि नहीं है। तो ये आज मैंने आपको चेक करके बताया कि तरीका बताया कि कैसे चेक करें, देखते इक्वेशन को देखते पता लग जाएगा कि क्या ये कंसिस्टेंट है, क्या ये संगत है। संगत है तो सॉल्व करो, संगत नहीं है तो असंगत है तो सॉल्व नहीं कर सकते। समझ में आ गई बात? तो आज का ये लेक्चर रहा। अगले लेक्चर में आपको मैं जो कंसिस्टेंट, कंसिस्टेंट, अ, लीनियर इक्वेशंस होती है उसको सॉल्व करना सीखेंगे अलग-अलग मेथड्स से। समझ में आ गई बात? तो आज के लेक्चर के लिए इतना ही रखते हैं। अगले लेक्चर की तैयारी करो, क्योंकि टेंथ का पेपर आ गया नजदीक, अब मेहनत करना है जबकि, ठीक है। और थोड़ा सा इन, इनको देख, वीडियो को देख लेना है, बस देखते आपको समझ में आ जाएगा, बिल्कुल नंबर पक्के, ठीक है। तो अगले लेक्चर तक tata bye and see you.